Hello and welcome to the studio members. Maruti Suzuki को आज के दिन हम ट्रेड कर रहे हैं और अभी थोड़े दिन पहले भी हमने मारुति को ट्रेड किया था। बहुत अच्छे लेवल पर और बहुत अच्छी पोजीशन पर ये स्टॉक हमको मिला है। हमारा एक अपना नियम है कि स्टॉक जब एक सफिशिएंट मूव दिखा चुका होता है तो उसके बाद भी हम उसको ट्रेड नहीं करते हैं। बट मारुति के अंदर की जो आज की कंडीशंस है, चांसेस आर वेरी हाई कि प्राइस इस वक्त मूव करके एक सौ बीस रुपये के लेवल तक पहुंचे, आठ हज़ार एक सौ बीस। यहाँ तक की उम्मीद है कि प्राइस यहाँ तक पहुँच सकता है। अब ऐसा क्यों? मेन रीज़न है कि अगर हमारी उम्मीद है प्राइस में मूवमेंट आठ हज़ार एक सौ बीस तक हो सकते हैं तो ऐसा क्यों हम कह पा रहे हैं? ये सारा आंसर छिपा हुआ है प्राइस की रीडिंग के दौरान। आज जिस तरह की वॉल्यूम्स मारुति के अंदर क्या आई हैं, देखिए ये एक्सपेक्टेड है, एज इट इज़ सेम वैसे ही वॉल्यूम्स पिछले नाइनटीन, ट्वेंटी, ट्वेंटी वन, ट्वेंटी टू आज भी मार्केट ने वैसे ही वॉल्यूम्स जनरेट की जैसे कि पिछले कई दिनों से मारुति के अंदर क्या आ रही हैं। और अगर आप मार्केट के अंदर बने हुए तो आपको मालूम ही होगा कि ऑटो सेक्टर इस वक्त एक अच्छी कंडीशन में, एक अच्छी रनिंग कंडीशन में लग रही है। अब मारुति के अंदर जब हम इस तरह की बात करते हैं कि मूवमेंट इसके अपसाइड की में भी चांसेस हो सकते हैं, भी ऐसा भी नहीं कि हम हमने एंट्री ली है। यहाँ पर सबसे पहले अपनी ट्रेड बुक ओपन करते हैं, लॉग इन, पासवर्ड्स 352, ओके। तो position book perfect, total 84 quantities अपने मैनेजमेंट के अकॉर्डिंग। हर बार हम बोलते हैं ना, मनी मैनेजमेंट और रिस्क मैनेजमेंट हमेशा फेवर में आपके होना चाहिए। 84 क्वांटिटीज़ हैं, सात हज़ार नौ सौ बीस रुपये पर हमने बाई कर रखा है मारुति को। 1700 या फिर two thousand one hundred, one thousand seven hundred rupees का प्रॉफिट हमारा चल रहा है इसके अंदर। पेज को एक बार रिफ्रेश करते हैं एंड परफेक्ट 1800। वापस चलते हैं अपने स्टॉक के ऊपर। अभी मारुति को हम लोग जब डेली टाइम फ्रेम पर रीड करेंगे, इसके अंदर एक रेजिस्टेंस लेवल बन रहा है मेरा। इस रेजिस्टेंस को मार्केट ने काफ़ी दिन से ब्रेक करने की कोशिश कर रही है, बट नहीं ब्रेक हो पा रहा है। आज के दिन मार्केट ने क्या किया, क्योंकि हमारी जो अपनी एंट्री है, चलिए एंट्री के ऊपर अभी आते हैं, वॉल्यूम्स को भी थोड़ा सा हाइड कर देते हैं, सिर्फ प्राइस को पकड़िएगा, जिस तरह से बताते हैं वैसे देखते जाइएगा और वीडियो खत्म हो करने के बाद में इसको अपने charts के ऊपर भी ड्रॉ करिएगा, थोड़ा सा पढ़ने की कोशिश कीजिएगा। ओके, जितना हो सकेगा बहुत सिंपल लैंग्वेज में आपको हम समझाने की कोशिश करेंगे। वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा और अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को Subscribe कीजिएगा। देखिए ये अपना एक रेजिस्टेंस लेवल है। यहाँ पर देखिए मार्केट कर क्या रही है, एक बेसिक मूवमेंट जो हो रहा है कि प्राइस हमारा इस लेवल पर आ जाने के बाद में गिर रहा है नीचे की तरफ, down again up again down और अगेन अप। अब यहीं से अगर मार्केट को गिरना होता तो ये वापस से गिर जाती ना नीचे।
अभी एक जो चीज़ हमने आपसे बोली कि मार्केट ने एक सफिशिएंट मूव दिखा दिया, उसके बाद भी हमने इसको ट्रेड किया, बिकॉज इसके पीछे का रीज़न ये है कि उस मूवमेंट के बाद भी मार्केट ने अपना रेजिस्टेंस, ये जो रेड जोन हमने ड्रॉ किया है, इस रेजिस्टेंस के ऊपर मार्केट ने ले, मार्केट ने ले जा करके क्लोजिंग कर दी। समझ में आ रहा है? अब सिंपल सा ये एक फंड हमको समझ में आया कि एक रेजिस्टेंस लेवल हमने ड्रॉ किया और मार्केट इसके ऊपर हमारी सस्टेन कर रही है। अब चलते हैं सीधे लोअर टाइम फ्रेम पर, फाइव मिनट पर आइए। वापस से भी हम हायर टाइम फ्रेम पर आएंगे और कुछ एक और चीज़ें हम आपको बताने की कोशिश करेंगे। देखिए यहाँ से हो क्या रहा है, हमारे इस रेजिस्टेंस के ऊपर जाकर के मार्केट ने क्लोजिंग की और अगेन रिट्रेसमेंट 10 बजे की कैंडल ने दिखाया और 10 बजे के बाद कोई भी कैंडल मेरी क्लोज नहीं हो पाई है। क्लोज नहीं होने के पीछे का ही रीज़न है कि 7920 पर हमने अपनी एंट्री ली और प्रीवियस डे का ये पूरा हाई है, इस हाई के नीचे मार्केट नहीं आई है। मतलब ये वाला देखिए, इसमें क्या सिमिलैरिटी हमको नज़र आ रही है, हम इसको मार्क कर लेंगे। तो देखिए दोनों ही लेवल से हम लोग एक लेवल ड्रॉ करते हैं, एक लाइन हमने ड्रॉ की है। मार्केट ने क्या किया है, अपनी इसी रेंज पर कल इसने रेजिस्टेंस लिया था और आज इसने सपोर्ट लिया है। बहुत छोटे छोटे माइन्यूट माइन्यूट से पॉइंट्स हैं, इनको जब आप समझोगे ना तो बहुत आसानी से ये चीज़ें आपको समझ पाएंगे, लेकिन थोड़ा सा एफर्ट अपना डालना पड़ेगा, इतना टफ नहीं है। दो बार तीन बार जो वीडियोज़ हमारी जितनी वीडियोज़ आप देखोगे तो बहुत सारी चीज़ें क्लियर होंगी। और ज़्यादा डीप में समझने की कोशिश करना है, थोड़ा सा मार्केट को समय दो, अपनी एजुकेशन के ऊपर थोड़ा सा इन्वेस्ट करो। एक प्रोसेस में आकर के जब आप सीखोगे ना तो बहुत सारी चीज़ें क्लियर होंगी। मारुति का चार्ट मेरे लिए कोई नया नहीं बना है, वही चार्ट है, बट पॉइंट ऑफ व्यू जो आपका देखने का नज़रिया है, जो तरीका है, ये किस तरह का है। अभी बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि मार्केट को जो मूव है वो अप साइड के हमको दिख सकते हैं, बिकॉज वॉल्यूम्स के साथ में मार्केट ने पिछले कई दिनों के अपने रेजिस्टेंस लेवल को ब्रेक किया है। अब आ जाते हैं वापस से हम अभी के मूव, देखिए कितना बड़ा मूव हुआ है। ये देखिए प्राइस ने अपना आज का भी हाई ब्रेक कर दिया और आज का जो मेरा टारगेट लेवल है वो 8120 रुपये के पास का है। हम यहाँ तक वेट करेंगे, प्राइस वहाँ तक पहुँचते या फिर उससे पहले के ही कुछ इसके रेजिस्टेंस पॉइंट से जहाँ से अगर ये नीचे गिरने की कोशिश करेगा तो देखेंगे, बट जो फिक्स टारगेट हमारा आज का आठ हज़ार एक सौ बीस रुपये का है। ये चीज़ हो गई लोअर टाइम फ्रेम पर, इसको थोड़ा सा डिलीट करते हैं। हम पॉइंट आउट करने की कोशिश करेंगे, उसको समझिएगा। कुछ भी अगर प्रॉब्लम आती है उसको समझने में कुछ इशू होता है तो कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कर सकते हो, हमको ज़रूर उसका हम रिप्लाई करेंगे अगर इसको लेकर के कुछ आपको डाउट्स आते हैं। देखिए प्राइस में हाइज और लोज इनका इंपॉर्टेंस होता है। एक लो लगा मेरा, एक ये हाई लगा, अगेन ये लो, ये हाई, ये लो और ये वाला हाई। इन तीनों हाइज में कुछ फर्क आपको नजर आ रहा है। डॉट्स से चलिएगा बिल्कुल पॉइंट आउट करते हुए। ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ मार्च का जो हाई है मेरा 940 का है, 7940, ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ मार्च का हाई 940। यहाँ पर देखिए हाई जो है 900 का हो गया, मतलब 40 पॉइंट कम। और लास्ट ट्रेडिंग सेशन का जो हाई था हमारा, अ, 899, हाइस कम हो रहे हैं, हाइस नहीं लग रहे हैं। और अचानक से जो आज की मार्केट की ओपनिंग थी 9:15 के कैंडल जब आप देखोगे और मार्केट ने जैसे अपने रेजिस्टेंस को ब्रेक किया है, ये पॉइंट्स हो गए ना, ये जो स्विंग्स हमने ड्रॉ किए हैं, मार्केट ने कल का जो हाई है उसको ब्रेक कर दिया। अभी तीन बार प्राइस हमारे उस लेवल पर आया और इसने अपने हाइस को प्रोटेक्ट किया, नीचे गिर गया, हाइस को प्रोटेक्ट किया, नीचे गिर गया। लेकिन आज क्या किया है मार्केट ने, अपने उस हाई को अप साइड की तरफ ब्रेक किया। लग रहा है ना थोड़ा सा बुलिश मूवमेंट तक लग रहा है हमको कि मार्केट अगर अप साइड की तरफ जाती है तो पोटेंशियल ज़्यादा हमको नजर आता है, इसमें मूव्स अच्छे मिल सकते हैं। अब यहाँ पर कुछ एक रेजिस्टेंस पॉइंट्स हैं जिनको कि मार्केट ने ऑलरेडी ही ब्रेक किया है। यहाँ पर ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ मार्च का हाई अभी आपके सामने ब्रेक हुआ और अप साइड के जो पोटेंशियल है हमारे, ये है मेरे ट्वेंटी एट्थ ऑफ मार्च के लो के पास के। ट्वेंटी एट्थ ऑफ मार्च का जब आप लो देखोगे आठ हज़ार एक सौ चौदह रुपये का हो रहा है। तो इसके पास में देखिए कहीं ना कहीं लेवल हमारा वहीं पर है और इसके थोड़ा सा एक सौ बीस रुपये, थोड़ा सा राउंड फिगर हम लेकर के चलेंगे। और यहाँ पर ट्वेंटी एट्थ ऑफ मार्च की एक कैंडल है जिसके लो पर ही हम कोशिश करेंगे कि जो टारगेट्स वगैरह या प्राइस वहाँ तक नहीं पहुँचता है, वहाँ से थोड़ा सा रिजेक्ट होने की कोशिश करेगा तो अवेयर रहेंगे, बिकॉज ये कैंडल इंपॉर्टेंट है हमारे लिए हायर टाइम फ्रेम के। क्लियर है? और इस पूरी रेंज को मारुति आज फिलअप कर सकता है। लाइंस काफ़ी ज़्यादा हैं, इसको कॉम्प्लिकेट मत कीजिएगा बिकॉज सारी लाइंस आपके सामने हमने ड्रॉ की हैं। अगर आप स्किप करके देखोगे तो एक दो तीन के बाद चौथी लाइन आ जाएगी, कहाँ से ये पता नहीं ना। प्रॉफिट वगैरह देखने कैसा है क्या है तो आप देख करके निकल जाओगे, वो बड़ी बात नहीं है। लेकिन किस तरह से हम लोग प्राइस को रीड कर रहे हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इन लाइन्स को हम लोग डिलीट करते हैं एंड एंट्री और स्टॉप लॉसेस की लाइन्स को रहने देते हैं। अब चलते हैं लोअर टाइम फ्रेम पर। अच्छा, यहाँ पर एक ये वाली लाइन हम रहने देते हैं, डिलीट नहीं करेंगे, वापस से चलिए इसको कंट्रोल सेट कर देते हैं। ये लाइन्स है ना, हमारा जो हाई है फिफ्थ ऑफ अप्रैल का हाई और ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ अप्रैल का हाई, इनका कलर चेंज कर देते हैं बस इसको कर। अब इन ब्लैक लाइंस के पास में लोअर टाइम फ्रेम की एक्टिविटी आप देखिएगा किस तरह की दिखती है। फाइव मिनट्स में आ गए, इसको देखिए मार्केट ने किस तरह से ब्रेक किया है। एक ये हाई है, कल का जो हाई था हमारी इसी ब्लैक वाली कैंडल, ब्लैक वाली लाइन पर था। आज का जो लो है यहीं पर है, यानी कि इस लाइन के ऊपर हमें एंट्री लेनी है। सात हज़ार नौ सौ बीस हमको एक सही रेंज लगी। जब हम, जब हम लोअर टाइम फ्रेम पर जाएंगे, फाइव मिनट से भी लोअर टाइम फ्रेम पर, तो हमें कंफर्मेशंस मिली सात हज़ार नौ सौ बीस पर हमने अपनी एंट्री ले ली। जो स्टॉप लॉसेस हमने रखे सात हज़ार आठ सौ बयासी। यहाँ पर एक बार ऑर्डर बुक ओपन कर लेते हैं। सो पोजीशन बुक, पोजीशन बुक में तो ठीक है, एंड ऑर्डर बुक में eighty four quantities, eighty four quantities का फुल ऑर्डर एग्जीक्यूटेड है। सात हज़ार नौ सौ बीस पर पूरी क्वांटिटीज मिल गई। और स्टॉप लॉस हमने जो लगाया इसके अंदर सेलिंग का सात हज़ार आठ सौ बयासी रुपये का मेरा स्टॉप लॉस है। एक बार पेज को रिफ्रेश कर देते हैं। टोटल एटी फोर क्वांटिटीज हैं एंड स्टॉप लॉस सात हज़ार आठ सौ बयासी रुपये का है। एंड इस वक्त का जो अपना प्रॉफिट चल रहा है three thousand three hundred and sixty rupees के आसपास का। इसको चलने देते हैं। एंड अब इन ब्लैक वाली लाइंस को जिस लिए हमने ड्रॉ किया था कि इसकी इंपॉर्टेंस आपको समझ में आए, अब इनको हम लोग ड्रॉ कर देते हैं। ये black lines higher time frame का मेरा इंपॉर्टेंट लेवल है, इंपॉर्टेंट जोन है। देखिए मार्केट वहाँ पर किस तरह से रिएक्ट करती है, समझ में आ रहा है ना? हायर टाइम फ्रेम को मार्केट किस तरह से हमारी रिएक्ट करती है, कैसे उसको रिस्पेक्ट करती है। टारगेट्स के लिए हमने बताया सात आठ हज़ार एक सौ बीस रुपये का जो लेवल है हमारा, यहाँ तक हम वेट करेंगे। तो ट्रेड हमारा चल रहा है। आई होप कि जो भी पॉइंट्स अभी हमने आपको समझाए ये क्लियर हुए होंगे। कोई बड़ा मूव इसके अंदर होता है या हम कोई एक्टिविटी करते हैं तो आपको इन्फॉर्म करेंगे। So thank you and wait कर। Traders, मार्केट अभी क्लोज होने को है एंड पूरे दिन हमने वेट किया है हमारे लेवल्स के ऊपर से प्राइस निकल के हमको हमारा टारगेट दे, जो कि आज के दिन मारुति नहीं कर पाई है और हमारा टारगेट लगभग आधे टारगेट से हम मिस हो गए हैं। जितना मारुति चला दे इसको जस्ट 103 या फिर 100 पॉइंट्स का मूव और देना होता हमको हमारे टारगेट तक पहुंचने के लिए, बट प्राइस वहां तक नहीं पहुंचा। बट इसके जस्ट अपोजिट में क्या है कि स्टॉप लॉस भी मार्केट ने नहीं लिया एंड स्टॉप लॉस हमारा लास्ट तक प्रोटेक्ट रहा। इस वक्त का ओवरऑल जो अपना प्रॉफिट चल रहा है एट हंड्रेड नाइन हंड्रेड रुपीज़ के आसपास हम प्रॉफिट में बने हुए हैं। और जो स्टॉप लॉस है अपना, अभी तक हमारा स्टॉप लॉस सात हज़ार आठ सौ बयासी रुपये का जो स्टॉप लॉस था पूरी तरह से हमारा सेफ स्टॉप लॉस बना हुआ है अभी तक का। तो seven thousand eight hundred eighty two eighty four quantities continuation and position book five hundred four hundred rupees के आसपास हम प्रॉफिट में बने हुए हैं। अब समय यहाँ से बाहर निकलने का और अभी हम अपनी पोजीशन स्क्वायर ऑफ करेंगे। पूरे दिन मार्केट हमारा जो स्टॉप लॉस था वो सेफ रहा। एक सही लेवल आइडेंटिफाई करके स्टॉप लॉस लगाने का जो फ़ायदा होता है वो यही होता है कि स्टॉप लॉस के बहुत ज़्यादा चांस बने रहते हैं कि वो आपका सेफ रह सकता है। Square off N S C and नौ सौ अट्ठारह स्क्वायर ऑफ लीजिए, सारे ऑर्डर हमारे निकल चुके हैं। नौ सौ अठारह पर हम निकले। यहाँ पर देखिए वन सिक्सटी थ्री रुपीज़ का लॉस हमने बुक किया है एंड ऑर्डर बुक में जब आप चलोगे तो एक ऑर्डर लगा करके हमने उसको कैंसिल किया था नौ सौ चौदह रुपये तीस पैसे पर। अच्छा हुआ ये ऑर्डर हमारा एग्जीक्यूट नहीं हुआ, तो करीब पाँच सौ या छः सौ रुपये के लॉस में हम थे, जो कि चार रुपये हमको सस्ता प्राइस मिला। तो four and three two zero three twenty rupees का लगभग हमने यहाँ पर अपने पैसे बचाए हैं। लेकिन ठीक है, एक कम से कम सेटिस्फेक्शन ये है कि स्टॉप लॉस जो हमने अपना आइडेंटिफाई किया था लास्ट तक उस स्टॉप लॉस की मदद से हम अपने ट्रेड को होल्ड कर। आज का ट्रेड हमारे यहीं पर ख़त्म होता है एंड आई होप कि आज की वीडियो से आपने ज़रूर कुछ ना कुछ सीखा होगा। अब हम लोग मिलेंगे अपने नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में, यानी कि मंडे को, और ये जो वीकेंड है फुल एंजॉय कीजिएगा आप। एंड थैंक्स, और वी विल मीट अगेन.